नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
बुधवार 27 मार्च 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रमजान 16, अयन उत्तरायण ऋतु बसंत मास चैत्र पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि द्वितीया भद्रा संज्ञक तिथि शाम पाँच सात तक, तदुपरांत तृतीया जया संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। द्वितीया तिथि में समस्त शुभ मांगलिक कार्य, विवाह, जनेऊ, प्रतिष्ठा, वास्तु, गृहारंभ, प्रवेश, यात्रा, विपणी, व्यापार, वाहन सवारी तथा अन्य घरेलू कार्य उत्सव शुभ होते हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र चित्रा मृदु व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र शाम चार सोलह तक, तदंतर स्वाति चर व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। चित्रा नक्षत्र में शांति, पुष्टता, कारीगरी, वस्तु, घर, अलंकार, वस्त्र, जनेऊ, स्थिर तथा कृषि संबंधी कार्य करने योग्य है।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि दस तिरपन तक, तदंतर हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग है। व्याघात योग की प्रथम नौ घटी शुभ कार्य में तयाजय है। विशिष्ट योग राजयोग नामक शुभ योग शाम चार सोलह तक है। राजयोग में धार्मिक व मांगलिक कार्य शुभ होते हैं। करण गर नामकरण शाम पाँच सात तक, तदंतर अंतरात सूर्योदय पूर्व प्रातः छह दो तक वणिज नामकरण है। इसके बाद भद्रा प्रारंभ हो जाएगी।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज भाई दूज व कलम दवात पूजा, देशाचार्य संत तुकाराम जयंती व श्री चित्रगुप्त पूजा आदि व्रतोत्सव है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा तुला राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से दोपहर बारह बजे से दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार चित्रा नक्षत्र में विपणी, व्यापार आरंभ, हल प्रवहन, नामकरण व अन्नप्राशन के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः नौ तीस तक लाभ व अमृत, पूर्वाहन ग्यारह एक से दोपहर बारह बत्तीस तक शुभ तथा अपराह्न तीन छत्तीस से सूर्यास्त तक क्रमशः चढ़ लाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्य में तयाजय है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम र, री, रू, रे, रो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि तुला है। तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, साहसी, धनवान, दानी, सुशील, नीति कुशल और सौंदर्य प्रसाधन प्रेमी होते हैं। इनकी लिखावट बहुत अच्छी होती है। इनका भाग्योदय तीस बत्तीस वर्ष के आयु तक होता है। तुला राशि वाले जातकों को अपने कार्यक्षेत्र में अनेक बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। आर्थिक समस्याएं रहेंगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।